फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे हम किसी भी अपने docoments ko PDF फ़ाइल में दो तरह से कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं और उसमें अपना पासवर्ड भी लगा सकते हैं पीडीएफ फ़ाइल बनाते समय। तो फ्रेंड्स, पहला तरीका ये है कि पहले तो हम अपने Photoshop में अपनी एक डॉक्यूमेंट्स ओपन कर लेंगे इस तरह से, जैसे मैंने कि डॉक्यूमेंट्स को ओपन करके रखा है। इसको हमें पीडीएफ फ़ाइल में सेव करना है और उसमें पासवर्ड भी यूज़ करना है। तो सबसे पहले इस तरह से ओपन करके आपको एक न्यू शीट लेनी है। कंट्रोल एन प्रेस करेंगे। हम अपने डॉक्यूमेंट्स का साइज़ यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। ज़्यादातर हमारे ए फोर साइज़ के डॉक्यूमेंट्स होते हैं। यहाँ इसको सिलेक्ट करेंगे। रेजोल्यूशन इसका हम 150 पे रखेंगे और यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे। अब फ्रेंड्स, माउस से पकड़ के हमें अपने डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे लेके आना है और कंट्रोल टी करके और माउस से इसको बाहर करके इस तरह से सीधा करेंगे और शिफ्ट प्रेस करके इसको अपना इस तरह से बढ़ाएंगे इसका साइज और फिर हमें एंटर प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा डॉक्यूमेंट्स ए फोर शीट पे सेट हो चुका है। अब हमें इसे पीडीएफ में सेव करना है। उसके लिए हमें यहाँ फाइल पे जाना है, यहाँ हमें सेव एज पे जाना है और फ्रेंड्स यहाँ से हमें फॉर्मेट चेंज करना है। यहाँ से हमें फॉर्मेट पीडीएफ सेट करना है। ये हमारा Photoshop पीडीएफ है, इस पे हम क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे फॉर्मेट सेट हो जाएगा और यहाँ पे हम अपनी फ़ाइल का कोई भी नाम दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, फिर हमें यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। हमारे पास सेव पे क्लिक करने के बाद पीडीएफ ऑप्शन आएगा। फ्रेंड्स, यहाँ से हमें पीडीएफ सिक्योरिटी, ये सिक्योरिटी सेटिंग है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम अपना पासवर्ड डाल सकते हैं अपनी पीडीएफ फ़ाइल का। या password required to open documents पे क्लिक करेंगे। यहाँ आप अपना कोई भी पासवर्ड अपने डॉक्यूमेंट्स का डाल सकते हैं, जिससे कि कोई उसे और दूसरा यूज़ ना करे, गुम हो जाने पे आप ही उसको पासवर्ड के ज़रिए ओपन कर सके। तो मैं यहाँ पे अपना एक पासवर्ड डाल लेता हूँ। आप भी इसी तरह अपना कोई भी पासवर्ड यहाँ पे डाल सकते हैं और फिर यहाँ ओके पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ कंफर्म पासवर्ड मांगेगा, आपको वही पासवर्ड डालना है जो पहले डाला था। फिर से वही पासवर्ड डालेंगे और फिर यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ से हमें अपनी क्वालिटी को मीडियम पे रखना है, क्योंकि हमारे डॉक्यूमेंट्स ज़्यादातर केबी में होते हैं। 200 केबी से 300 केबी तक ज़्यादातर डॉक्यूमेंट्स चलते हैं। 5 मीडियम पे रखना है और फिर यहाँ ओके पे क्लिक करना है। तो ये हमारी पीडीएफ फ़ाइल में सेव हो जाएगी। मैं इसको एक बार डबल क्लिक करूंगा यहाँ से। फ्रेंड्स, ये हमारी पीडीएफ फ़ाइल इसमें सेव हो चुकी है। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, ओपन एज पे जाएंगे और यहाँ गूगल क्रोम में इसको एक बार ओपन करेंगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये पासवर्ड मांगेगा, जो हमने ये पासवर्ड डाला था, तो यहाँ पे हम अपना पासवर्ड डालेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से हमारी पीडीएफ फाइल तैयार हो जाएगी और इस तरह से उसे हम ओपन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला तो हमारा स्टेप ये है कि हम Photoshop में इस तरह से अपनी पीडीएफ फाइल बना सकते हैं बहुत आसान तरीके के साथ। अब हमारा दूसरा पॉइंट है, हम अपनी पीडीएफ फाइल अपने स्कैनर से डायरेक्ट कैसे तैयार करते हैं। तो मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, scanner से हमें पीडीएफ फाइल बनाने के लिए यहाँ आपने इस पर स्टार्ट पे क्लिक करना है एक बार। यहाँ से हमें अपने प्रिंटर पे जाना है। आपका जो भी प्रिंटर है वो आपके यहाँ पे शो करेगा। जैसे मेरे पास एचपी का है तो यहाँ पे इस तरह से इस पर क्लिक करेंगे। मैं इस पर एचपी पे क्लिक करता हूँ। आपका जो सा भी प्रिंटर है इस तरह से आपके प्रिंटर का ऑप्शन आएगा और उस ऑप्शन के अंदर कुछ इस तरह से और भी ऑप्शन आएंगे। तो हमें इसको स्कैन टू को डेस्कटॉप पे लेके आना है। ये हमारा स्कैन टू है। इसी तरह आपके भी Computer में स्कैन टू का ऑप्शन मिलेगा, उसको माउस से पकड़ के यहाँ पे डेस्कटॉप पे लेके आना है। ये इस तरह से आ जाएगा। और फ्रेंड्स, इसको माउस से राइट क्लिक करना है, ओपन करना है और अपने स्कैनर में अपना डॉक्यूमेंट्स लगा के और उसकी डाटा केबल को Computer से कनेक्ट करना है। फिर हमें यहाँ सेटिंग पे जाना है। यहाँ हमारे पास तीन ऑप्शन आएंगे। स्कैन पे जाना है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये हमारा रेजोल्यूशन इसमें 200 DPI का है। इसको आप दूसरी जगह से भी चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ फाइल पे आएंगे और यहाँ से हमें फॉर्मेट टाइप चेंज करना है। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से पीडीएफ फाइल पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे और फिर फ्रेंड्स स्कैन पे क्लिक करना है। तो ये हमारी फाइल सेव करने के लिए पूछेगा, हमें अपनी फाइल को कहाँ पे सेव करना है वो आपको सिलेक्ट करके और यहाँ पे नाम डाल के सेव पे क्लिक कर देना। मैं इसको डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ और इसका नाम पीडीएफ ही रख लेता हूँ और फिर सेव पे क्लिक करेंगे। तो ये इस तरह से हमारा इसमें प्रीव्यू स्कैनिंग चलने लग जाएगा। कुछ सेकंड के लिए ये प्रीव्यू कुछ सेकंड के लिए चलेगा स्कैनिंग। तो ये इस तरह से हमारा, जैसे मेरे पास एक ये इलेक्ट्रिसिटी बिल है तो मैं इसकी आपको एक पीडीएफ फाइल बना के दिखा रहा हूँ। यहाँ से हमें और कुछ नहीं करना फ्रेंड्स, यहाँ से रेजोल्यूशन 150 पे रखना है और फिर यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये स्कैनिंग होने लग जाएगा इस तरह से हमारा पीडीएफ फाइल में। फ्रेंड्स, इसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, येस और नो का। अगर आपको दूसरा डॉक्यूमेंट्स और भी पीडीएफ फाइल में सेव करना है तो यहाँ पे येस करेंगे। अगर आपको और डॉक्यूमेंट सेव नहीं करने तो यहाँ पे नो करेंगे। मैं इसको नो पे क्लिक करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं ये डेस्कटॉप पे पीडीएफ फ़ाइल आ चुकी है फ्रेंड्स। अब यहाँ से माउस से राइट क्लिक करेंगे और इसको ओपन विद गूगल क्रोम में ओपन करेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारी पीडीएफ फ़ाइल तैयार हो चुकी है। तो इस तरह से भी आप अपनी पीडीएफ फ़ाइल को स्कैनर से बना सकते हैं और Photoshop में भी अपनी पीडीएफ फ़ाइल को तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.